आप लोग सो अभी चलते हैं हैदर टीवी और चल करके देखते हैं मोस्ट डेंजरस पीपर इन पाकिस्तान सो कुछ इस तरीके से टाइटेल और चल करके देखते हैं वीडियो की कौन है सबसे खतरनाक लोग महां के सो मैं भी बड़ा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए इस वीडियो को और आप भी आई थिंक एक्साइटेड होंगे तो चल करके पहले साथ में देखते हैं इस वीडियो को एन देन उस पर बात करते हैं असलामों अलेकुम दोस्तो मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी दोस्तों क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में एक गुंडा ऐसा है जिसने एक हजार लोग भेज कर एक M&A को अगवा कर लिया था और क्या आपको पता है कि विहारी के एक गुंड में मैं आपको पाकिस्तान के सबसे खतरनाक और पावरफुल क्रिमिनल्स के बारे में बताने जा रहा हूँ तो शुरू करते हैं अपना काउंट नाउ। किसी दावरो सब्सक्राइब कर दिया सिर्फ इतना है नहीं बलकि जब सदाकत का चोटा भाई अपने बाप से मिलने के लिए जेल में गया तो एस्पी खुरम ने उसे भी कतल कर दिया अपने भाई और वालत की वालत के लिए जर्म का रास्ता इक्तियार कर लिया दो साल की अंदर ये बंदा सदाकत से काला गुजर बन गया था और इसने बदला लेने के लिए एस्पी खुरम के घर में घुज कर इसे और इसके भाईयों सब को कतल कर दिया इस खतरनाक जुरत के बाद गौर्मेट ने इसके सर पर पचास लाग रोपे का इनाम रख दिया लेगिन बिलीव ने करेंगी कि पुलीस से डर कर बागने की बजाए ये बंदा उस पुलीस स्टेशन में घुस गया जहां इसके वालिद और भाई को कतल किया गया था असल में एस पी खुरम के इलावा उस थाने में जो एसे जो और पुलीस वाले मौजूद थे वो भी इसके बाप और भाई के कातल थे इसलिए इन सबसे इंतकाम लेने के लिए ये बुरका पहन कर उसी थाने में घुस गया और वहां मौजूद S.H.O. समेत सारे पुलीस वालों को कतल कर दिया और सिर्फ इतना ही नहीं बलके इबरत के लिए इसने इन पुलीस वालों को कतल करने के बाद बॉडीस ठाने के गेड़ के साथ लड़का दी कहते हैं कि 1998 तक इसने बहुत से पॉलिटीशन के साथ मिलकर बहुत से क्राइम किये लेकिन कोई से टेच भी नहीं कर सका लेकिन फिर एक पुलीस मुकाबले में इसका इनकाउंटर कर दिया गया था एनिवे जो भी हो उस दोर में हर पुलीस वाले के दिल में इसका खौफ जरूर हुआ करता था चौदरी नादर गुजर दोस्तो नादर गुजर इस वकट पाकिस्तान के सबसे ख़तरनाग और पावरफुल लोगों में से एक है इसका तालुक कसूर से है ये बिसिकली एक अमीर घराने से तालुक रख इस M.P.A. के साथ लोगों को दिन देहाडे उसी जमीन के उपर कतल कर दिया और सिर आदे गंटे में अपनी जमीन वापस ले ली पर M.P.A. ने अपनी पावर का इस्तमाल करके इसे जेल बिजवा दिया और नादर तीन साल तक जेल में रहा जब ये जेल से चूटा और अप पर हमला करवा दिया इस हमले में नादर के दो बांजे कतल हो गए लेकिन ये बंदा इतना इन्फलूएंचल था कि इसने अपने बांजों के मरने के सिर्फ 24 गंटों के बाद एक जार लोगों को अपने साथ लिया और M.P.A. के बाप को इसके घर से अगवा कर लिया आपको इसकी लाश दूसरे शहर से बरामद होई थी लेकिन इतना सब कुछ करने के बावजूद कोई इस शक्स का कुछ ने ये बिगाड़ सका ये शक्स आज भी खुले आम गोल रहा है और किसी की जुरत नहीं है किसे टच कर सके आपको पताता चलों कि नादर पर 1400 से भी ज्याद इसकी बन चुका है लगवा कर इससे भी सिस्पेंड करवा दिया इवन इस दोरान भाई की मौत की वज़ा से अरशद की बावी भी सदमे से वफात पा गई वेल इन सब हाथ साथ के बाद ये इनस्पेक्टर करिमिनल बनने पर मजबूर हो गया इसने पने पास मौजूद सारे पैसों से असला खरीदा और उस एम एने पर हमला करके इसके कई लोगों को गतल कर दिया सिर्फ इतना है नहीं बलकि अरशद ने खतरनाक मुझरूमों के साथ मिलकर उस एम एने के बेटे को भी अगवा कर लिया और इसे बिलकुल वैसे ही मारा जैसे इसके बाई को मारा गया था इन सब के दोरान अरशद को पकड़ने के लिए कई आपरेशन किये गए लेकिन इसमें कई पुलीस वाले अपनी जान दो बैटे आखरकार आलजी पंजाब ने इंस्पेक्टर अरशद के सर पर दो करोड रुपे का एनाम रख लिया एक और मज़े की बात ये है कि जब ये फरार था तो पंजाब गॉर्मेट ने इसकी प्रॉपटी पर कब्जा कर लिया था सो इसने उस वकत के वजिर आला परवेश इलाही को फोन किया और इने कतल करने की धमकी दी ये बंदा इस हद तक खतरनाग बन चुका था कि गॉर्मेट भी इससे डरती थी ये वन वजिर आजम पाकिस्तान ने खुद इसके इंकाउंटर का हुकम दिया था और आखरकार एक गदार की वज़ा से पुलीस बारी तादाद में इस पर हमला करने में कामियाब हो गई और इसे कतल कर दिया गया माजा जट दूसों ही जो शक्स आप देख रहे हैं ये कोई क्रिमिनल नहीं बलकि एक स्कूल टीचर था इसके वालत साब मुलतान के एक जमीनदार थे इस काहनी का आगास तब हुआ जब माजा जट के वालत ने मुलतान के एक S.H.O. को अपनी चार एकड जमीन बेची उस पुलीस वाले ने वो जमीन तो ले ली लेकिन पैसे अदा नहीं किये बलकि उल्टा इसके वालत पर फेक केसिस लगाकर इसे जेल में डाला और तशद्द करके कतल कर दिया सिर्फ इतना ही नहीं बलकि उस S.H.O. ने उस कतल का इल्जाम भी उसके बेटे यानी माजा जट पर लगाकर उसे भी जेल में डाल दिया दो साल तक जेल में रहने के बाद कोट ने सबूत ना मिलने पर माजा जट को आजाद कर दिया लेकिन उस अरसे में ये टीचर से एक क्रिमिनल बन चुका था जेल के अंदर इसने मुझरूमों के साथ दोस्ती कर ली और बाहर निकलते ही इसने उस S.H.O. को सरयाम रोड पर ओन डियूटी कतल कर दिया इस कतल के बाद उस S.H.O. के भाई ने पुलीस का सहारा लेकर माजा जट और इसके साथियों पर हमला कर दिया लेकिन जिन लोगों के साथ माजा जट की दोस्ती हुई थी वो की आम लोग नहीं थी बलके दरजनों पुलीस आफिसर्स ने जब उन लोगों पर हमला किया तो उन्होंने गरनेट्स निकाल लिए और जब पुलीस वालों पर बॉम्स पूटे तो वो वहां से दुम दबा कर भाग गए आप बलीव नहीं करेंगे कि माजा जट को पकड़ने के चकर में आलमोस्ट तीस पुलीस वालों की मौत हो गई लेकिन कोई इसका बाल तक बांका नहीं कर सका खेर आईजी पंजाब ने इसके सर पर सतर लाग का इनाम रख दिया और पूरे मुल्तान में इसके पोस्टर्स लगवा दिये आखरकार मुखबरी से माजा जट को गिरफ़तार कर लिया गया जब इसे गिरफ़तार किया गया तो डियेस पी ने इसे मारना शुरू कर दिया माजा जट को उस डियेस पी पर इतना घुसा आया कि इसने पास मौजूद हावलतार से बंदूग चीनी और DSP को सब के सामने कतल कर दिया इस पर पूरी पुलीस फोर्स ने इस पर उपन फारिंग शुरू कर दी और सैकड़ों गोलियां मार कर इसे कतल कर दिया एनिवेस क्रिमिनल की स्टोरी वाके ही में बहुत शौकिंग थी महर दिलावर अराइन दिलावर एक ऐसा शक्स था जिसने 14-15 साल की उमर में ही जुर्म का रास्ता इक्तियार कर लिया था इसका तालुक मुल्तान से था असलमें मुल्तान की एक सियासी ग्रूप ने इसके बड़े भायों को कतल कर दिया था क्योंकि इसकी फैमली ने उन पॉलिटीशन्स को अपनी जमीन बेशने से इंकार कर दिया था दिलावर उस वकद चोटा था लेकिन इसने उस वकद पुलीस में जाकर F.I.R. दर्जकर्वान की कोशिश की पर पुलीस वाले M.N.A. और M.P.A. से मिले हुए थे और इन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया इसके बाद दिलावर ने जर्म का रास्ता इक्तियार कर लिया और इवन ये इतना निडर था कि इसमें D.S.P. का घर भी लोट लिया और चार पुलीस वालों को भी कतल कर दिया इसके बाद दिलावर ने उस M.N.A. का पता लगवाया जिसने इसके बाई को मारा था जब उस M.N.A. के बेटी की शादी हो रही थी तो दिलावर अपना बदला लेने के लिए वहाँ पर पहुँच गया और इसने उस पॉलिटीशन और इसके बेटे दोनों को मार दिया इस वाके के बाद पूरा मुल्तान इससे डरने लगा और इसका राज शुरू हो गया इवन ये बंदा मुल्तान में बिजनस करने वालों से बत्ता भी वसूल करता था और तो और जब मुल्तान के डीपियो ने इसे मना किया और इसे सरिंडर करने का हुकम दिया तो ये गंज लेकर डीपियो आफिस में पहुँच गया और पुलीस फोर्स के सामने डीपियो को कतल कर दिया असल में इसने अपने जिसम पर बंब बांदा हुआ था तो डर से कोई भी पुलीस वाला इसके नजदीक नहीं आया और तो और इसने बंब की वज़ा से ग्यारा पुलीस वालों को भी किडनेप कर लिया ताकि ये वहां से सेफली निकल सके खैर इस इंसिनेट के बाद पुरी पंजाब पुलीस इसके पीछे पड़ गई और इन्होंने दिलावर को ढूंड कर इसे और इसके साथियों को पुलीस मुकाबले में कतल कर दिया था बारहाल जो भी हो कभी कभार हालात ऐसे बन जाते हैं कि एक आम सा बंदा भी खतरनात मुझरम बनने पर मजबूर हो जाता है सच में यार क्या ही बोलोगे आप देख रहे हैं जितने भी क्रिमिनल्स बने सब रिवेंज सिस्टम अगर हमारा सिस्टम सही रहता अगर उस टाइम पर उस सिस्टम ने उनकी हेल्प करी होती सोसाइटी ने हेल्प करी होती पुलिस वालों के पास जा रहा है अगर उनका सपोर्ट होता करेप्टेट नहीं होते तो शायद से ये जो इतने बड़े-बड़े डॉन्स बने ये डॉन्स नहीं बनते किसी का भाई मारा गया किसी की मा मारी गई किसी का कोई मारा गया सब रिवेंज वाला ही था किसी की खेती हड़ा पली गई उसके वज़े से तो ओवर और रिवेंज के वज़े से और हमारा सिस्टम अगर ऑनेस्ट हो तो कितना अच्छा हो ये जिस तरीके से लोग क्रिमिनल्स बन रहे हैं तमाम चीज़े हो रही हैं गलत ये सब रुख जाएं और आपने इस वीडियो के अंदर देखा जितने भी क्रिमिनल्स बने हैं सब कोई सिस्टम की देन है अब बेसी बात है मैं तो सिस्टम को ही कहूँगा कि अगर उस टाइम पर हमारा सिस्टम जो है पुलिस सही काम करे तो शायद इतना ज्यादा जुल्म ना बढ़े लेकिन उनका यही है कि आप बोल सकते हो कि उनके वज़े से बढ़ रहा है ये भी कह सकते हो और वही लोग है फिर रोपते भी बट यह कि वस्त पर सही काम हो तो इतना जुल्म ना बढ़े आप लोगों के क्या राए है कमेंट सेक्षिन में जरूर बताइएगा चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब वीडियो को लाइग मेरा भी और भाई का भी चैनल जिस चैनल में रियक्शन दे रहा हूँ दोने ही चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो दोसों मिलते हैं नेक्स वीडियो में खयार लखेगा आप लोग अपना